हरो स्टुएंट्स इस वीडियो के अंदर हम लोग बात कने वाले एंस्टी क्लास्ट ट्वेल चेटर नबर सिक्स एम इल्या टो माइटिक इंडेक्स संद के अंदर सेकंड थियरी जिसका नाम होगा लेंस लो तो दोस्तो इस थियरी को स्टडी करने से पहले आप लोगों को फ आप लेंस लोग और उसके एक्सपेरिमेंट के मदरस से हम लोगों को जो मैंनेटिक फील्ड अमेंटिक उसके अंदर करण्ट प्रोडिस हो रहा है और जो एमप मिलेगा और लेंस लोग इंडेक्शन मिलेगे तो यह दोनों आपके लिए बन गए एंस तुए लाइट की उस और दोस्तों अपनी कोईन में दे रहे हैं इसके अंदर प्रवाइट कर रहे हैं वो करण की डिरेक्शन तो हम लोगों को पता ही है कि वो करण ऑलवाइस बेटरी के प्लस से होता है तो आप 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 देरेक्ट चेक नहीं कर सकते हैं तो उसके लिए ये एक स्परिमेंट किया जिसके हम बात करेंगे और उसको आपको जहनना होगा फिर आपको पता चलेगा कि उसके अंदर कैसे राइट फिल्ड और करंट और यह में प्रोडिस होगा तो यहाँ पर भी हम जितने भी M.C. की सोंगे उने सब का डिस्कास कने वाले हैं आप इस वीडियो को खास अंतर देखेगा तो सबसे पेले हम स्टार्ट करें तो दोस्तो और एक M.C. की बात में बता देता हूँ पर इस परीमेट में उसने गया कि एक कोईल के सामने उसने एक बार मेगनेट वो रखा और उसके नोर्थ पोल को दोस्तो नोर्थ पोल को उसने उस कोईल की नदिक ले जाने की ट्राई गी तो उसने देखा कि गेलियो मीटर के अंदर करंट इन्डिस हुआ जो फेड़ा दे पर रटना नहीं है कि अच्छे घुल की नधिक लेंस पर इक के आड़ देख सब कर रहा हुं के जब उसने बार मेडिनेट के आंपल को एन्डिक लिया तो उसने गेस किया कि चलो इस कोईल के अंदर जो current इंडिस होगा राइट और उस current की मतर से दोस्तों obvious बात है हम लोग chapter 4 में study कर गए है जो current इंडिस होगा वो जो कोईल होगी हो नोर्थ का साओ राइन एका करें घहां आपनिस हो रहा है तो दोस्तों अब ब्यू委ींस लेकित इस कोईल का स्क्रील को यहां होगा तो जीसे जैसे मेगनेट नदी जाएगा तो हमने फेराडेस experiment में चेक किया कि जितनी स्पीड बढ़ती जाएगी उतना करण्ट इसमें ज्यादा प्रोडीस होगा और जितना इस स्कॉइल में कराण्ट ज्यादा प्रोडीस होगा उतना मेगनेटी फिड ज्यादा क्या होगा श्ट्रोंग होगा और उतनी स्पीश से गया करेगा डाइनेट को अपनी और खीचेगा तो और आप जब इस कोईल के अंदर राइट करन्ट पास हो रहा है तो आप रदिश्टर इसमें कनेक्ट करोगे तो हम लोग जूल के लोग में स्टडी कर चुके हैं आई स्क इसके अंदर एनेजी आई कहां से और एनेजी कभी भी मुट में या फ्री में तुमको मिलती नहीं है मतलब कि उसने जो ग्लेस किया था कि जो बार मेंडेट का कोईल के सामने एन होगा तब कोईल के अंदर एस इंडियूस होगा वह बात क्या कि गलत थी तो अब एक ही उप अगर यहां पे एनपर प्रोडूस होगा तो आप लोगों को इस एनपोल को कोईल के एनपोल के नजदीक ले जाना होगा तो इस बात इन दोनों के बीच में रिपल्जन होगा रिपल्जन होगा अब यह कोईल इसको नजदीक नहीं आने देगी तो आप लोगों को क्या करन कि ज़़ उसके अंदर कोई भी pole induced होगा दोस्तो तो वो pole क्या करेगा कि जो हमारा magnet होगा उसकी motion का oppose करेगा तो उसके उपर से उसने एक statement या जिसके बात करें कि किसी भी coil के अंदर magnetic field वेस है और magnetic field और आप बोल सकते हो induce current और induce EMF ऊसोिन सी मज़े से जो फिल प्रोडिस होगा हमारे मेंगनेटीक बार का सब्सक्राइब है मतलब हुआप के ं हूग कि यहां पर एक कासी होगा तो तो यहां पर करेंग और दोस्तो बगर magnet का n pole, right, n pole, इसको इनकी नदिक आएगा, नश्दिक आएगा, तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तो, n pole produce होगा, n pole produce होगा, और obvious बात है, इन दोनों की बीच में क्या होगा, reverse होगा, right, और यहाँ पर क्या होगा, increase होगा, क्योंकि यहाँ पर नश्दिक आ रहा है, right, अब जब इसी pole को दोस्तो खास लागा, यहाँ पर n ही होगा, इसी pole को आप दूर ले जाओगे, तो खास यहाँ रखना, यहाँ पर s pole produce होगा, मुर्लब की यहाँ पर इसका s, और इसके n को क्या करेगा, attract पर से ब चास बसके बास करेगा, यहाँ पर रखना का s, और अब इसी s pole को आप दूर ले जाओगे, तो इसके याद रखना होगा, यहाँ पर नश्दिक आगा तो उसको आपको इतना याद रखना होगा, धोस्तों, कि नजदिक आएगा तो उसमें नजदिक का जो पॉल होगा वो प्रोडिस होगा और अगर ये मेगनेट दूर जाएगा तो इसके अंदर जो दूर का पॉल होगा वो प्रोडिस होगा मैं आपको फी सरी राइस कर आँ अगर आप लोग यहाँ पे तो यहाँ के नजदिक आएगा तो नजदिक वाला पॉल मतलब क्या होगा म maniac बलब क्या होका इसके मरूल में jee होगा तो यहाँ प्रोडिस होगा और इस फ सव दूर ले जाओगे तो इसका दूर वाला पॉल क्या होगा दोस्तों σामने की और तो यहां पे अंदर S होगा, तो इसके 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 अ